Hello friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि आप सबको पता ही है, हमारी कॉर्पोरेट अकाउंटिंग की सीरीज चल रही है, जिसमें आज हम अपने फर्स्ट चैप्टर का नेक्स्ट पार्ट पढ़ेंगे, जो कि है under subscription of share. Under subscription of share का मतलब क्या होता है और उसका कंपनी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे करती है। In case the application are less than the number of share offered to the public, the issue is termed as under subscription of share. मान लीजिए कंपनी जितना अपना शेयर ऑफर किया है उससे कम ही लोगों ने सब्सक्राइब किया है उसको खरीदने के लिए, उसमें अपना पैसा इन्वेस्ट करने के लिए, उसी कंडीशन को हम लोग अंडर SUBSCRIPTION OF SHARES बोलते हैं। It is a situation where number of share applied for is less than the number of for which application have been invited for subscription. एक और लैंग्वेज में हम लोग इसको बोल सकते हैं कि जितना कंपनी इनवाइट की है सब्सक्रिप्शन के लिए, उससे कम लोगों ने क्या किया है, अप्लाइड किया है उस शेयर्स में इन्वेस्ट करने के लिए, तो उसी को हम लोग अंडर SUBSCRIPTION OF SHARES बोलते हैं। मतलब जब इन्विटेशन ऑफ शेयर्स ज़्यादा होता है अप्लाइड शेयर से, उसी को हम लोग अंडर SUBSCRIPTION OF SHARES बोलते हैं। जिस कंडीशन में पब्लिक जो होती है वो कम सब्सक्राइब करती है शेयर्स के लिए, जितना उनको ऑफर किया जाता है उससे भी कम सब्सक्राइब करती है, उस कंडीशन को हम लोग अंडर SUBSCRIPTION OF SHARES बोलते हैं। अब इसका अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे होता है, तो आइए इसका देख लेते हैं कंपनी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट कैसे करती है। The accounting treatment for under subscription is taken care of by the usual pattern regarding issue of shares for cash. जैसे कि शेयर्स का इशू होता है ना कैश लेके, वैसे ही इसका अंडर सब्सक्रिप्शन का भी ट्रीटमेंट सेम होता है वैसे ही। In this situation the journal entries will be passed on the basis of number of share applied for by the public. इसमें पब्लिक के द्वारा जितना वो शेयर्स के लिए अप्लाइड करती है उसी बेसिस पे हम लोग इसका जर्नल एंट्री करते हैं। ठीक है, कंपनियां क्या करती हैं, उसी बेसिस पे जितना पब्लिक अलाउ अप्लाइड की है शेयर्स के लिए, उसी नंबर ऑफ शेयर्स अप्लाइड के लिए उसी बेसिस पे क्या करेगी, जर्नल एंट्रीज करती है कंपनियां। होप आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा। फिर भी किसी को कहीं कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। Thank you so much. Please like, subscribe and share my channel. किसी को इस सब्जेक्ट या किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए तो वो मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकता है। Thank you.